तो ये है कर्मा और ये है धर्मा तो आप लोग देख रहे होंगे कि मैं लाल पर साड़ी पहन के रेडी हो गई हूँ तो आज है बहुत ही ज्यादा इस्पेशल दिन इस्पेशली जहारकंड वालों के लिए क्योंकि आज है कर्मा जैसे पूरे इंडिया में रक्षाबंधन सेलिब्रेट किया जाता है तो हम छारकंडी थोड़ा हटके हैं तो हम लोग ये रक्षाबंधन हम लोग कह सकते हैं इसको के एक भाई बहन का तो हार होता है करमा जो आज अपने करने हैं इस में भाई Вас आ ribbon पूजा करती है वो लोग और कल फिर कर्मा का दहन करने के बाद वो फिर खाना करती है तो चलिए मेरे साथ साथ आप लोग भी यहां के जार्खंडी कर्मा का मज़ा लीजिए कि अद्धिड्स कि जो अवी साथ हेपी कर्मा बोल दिए सब को तब हमारे तरभ ते हैपी कर्मा तो हम आगए है कर दोगा जाया तरहा प्लू यहां बहुत ही जादा है क्लकिवे दुज़कर अदू लाकर क्वुल दिए हैं तो नहीं दिखा पाएंगे लेकल लेकिन जासा भी पढ़का अपता आप अपटा करि डोए लगानगा बनासीः अपटा करिटोऩ अजाकिशनें मार लो रेलो मच्छेर बाद सक्की जालार मैं आप लोगों को दिखा हूँ कि जो फेमस फोग दान्स होता है जिसको चेंड दान्स होला जाता है तो करम टोली से हम लोग खेकल गया है तब आप लोगों को नेक्स लोकेशन दिखाएं कि हम जो कहा जाते है जाता जगा तुमेही जा पारे क्योंकि टाइम की बहुत जादा लेट हो रहा है तो नेक्स आप लोगेशन दिखाएं को लोगेशन दिखाएं हम आप अब आगाए है राची वोमन्स कॉलेज अब आपनों को यहां का करमा दिखाएं बादो कर महीना में मिनिरे कराम कर रतिया में तो ढूमते पिरते आप हम लोगेशन आता है लवाडी चौक्स आप लोगेशन दिखाते है करमा फूजा यह आप इन यासे सेलिब्रेट होता है बर्गोईन में जीली भीली साड़ी पीदी अख़डा में खेने आ देरे बर्गोईन में लाल पारी साड़ी पीदी बर्गोईन में जीली मिली साड़ी पीदी अख़डा में फाइनली आप आप लोगेशन करने वाले तो यह करमा धर्मा तो यह करमा और यह धर्मा तो फाइनली मैं अपने रूम आ गई हूँ आपको शकल देखे पता ही चल रहागा बहुत ही ज्यादा इंज्वाइक ही और बहुत ही ज्यादा ठक गए हैं मेरा यह करम पूजा का ब्लॉग बनाने के पिछे का मकसद यह था कि बहुत से ज्यारकन के बाहर के लोग भी मेरा ब्लॉग देखते हैं तो मैं उनको इंट्रड्यूस करना चाहती थी उनको बताना चाहती थी कि हमारे ज्यारकन में कौन-कौन से फेस्टिवल मनाया जाता है इस्पेशली ज्यारकन में कर्मा और सरहुलो फेस्टिवल बहुत ज़्यादा है कि मुख्य फेस्टिवल में से एक हैं यह दों अर्व्तिवल के मैं ज्यारकन से बाहर राजस्थान बैंगलोर और Southr-Uttra Pradesh-UP क्योंकि मैं बाइबर्थ यूपी में रही हूँ तो वहां के भी बहुत से जारखंड के बाहर के स्टेट के लोग भी देखते हैं तो मैं उनको भी अपने जारखंडी ट्रेडिशन से और यहां की फेस्टिबल से रूबरू कराना चाहती थी तो इस ब्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ अगर ब्लॉग आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक करिएगा कमेंट करिएगा शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा बाइबाई